हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे हम लोग इंडिया के सबसे बेस्ट ब्रोकर की, जो कि margin trade funding या फिर जिसे E-Margin भी कहा जाता है की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आखिर ये margin trade funding, जिसे MTF भी कहते हैं और E-Margin भी कहते हैं, आखिरकार ये है क्या या फिर इसका यूज़ किस तरीके से किया जाता है। तो आप लोगों को बता दूं कि ये जो MTF है या E-Margin है, ये एक प्रकार का लोन होता है या बोरोविंग मनी होती है जो एक कस्टमर अपने ब्रोकर से लेता है स्टॉक को परचेस करने के लिए। बेसिकली MTF का यूज़ जो है वो स्विंग ट्रेडिंग के लिए, मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इंडिया में दो टाइप के ब्रोकर हैं, एक है डिस्काउंट ब्रोकर और दूसरा है फुल सर्विस ब्रोकर। तो मैं दोनों ही ब्रोकर को लेके टॉप फाइव ब्रोकर पकड़ के यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा कि वो ब्रोकर कितना MTF यहाँ देते हैं या कितनी E-Margin देते हैं और कौन सा ब्रोकर है जो आपके लिए सही होगा MTF में अगर आप ट्रेड करते हैं या E-Margin का यूज़ करके आप लोग ट्रेड करते हैं। और तो और वो ब्रोकर कितनी मार्जिन देते हैं, कितने समय के लिए देते हैं, कितना इंटरेस्ट रेट लेते हैं और उस ट्रेड पर कितना ब्रोकरेज लेते हैं, इसके बारे में भी जानेंगे। तो यहाँ पर हमने पांच ब्रोकर्स को सेलेक्ट किया है, जिसमें से angel broking, zerodha और upstox जो है, जैसा कि आप लोग जानते हैं डिस्काउंट ब्रोकर हैं और इंडिया के टॉप ब्रोकर्स में से इनका नाम आता है। और सेकंड में है यहाँ पर फुल सर्विस ब्रोकर में हमने दो ब्रोकर को चूज किया है, एक है sbi securities जो कि एक काफ़ी ट्रस्टेबल ब्रांड है और दूसरा है motilal oswal, इसे भी 30 साल से ये पुरानी फर्म यहाँ पर इंडिया में है। तो इन पांचों में जो है angel broking आपको MTF की फैसिलिटी देता है, zerodha जो है MTF की फैसिलिटी नहीं देता। तो अगर आपका अकाउंट zerodha में है तो आप लोग MTF की फैसिलिटी अवेल नहीं कर पाएंगे। SBICAP Securities जो है ये फैसिलिटीज़ देता है, motilal oswal भी ये फैसिलिटी देता है एंड upstox भी ये फैसिलिटी देता है। सिर्फ zerodha ही एक ऐसा ब्रोकर है जो ये फैसिलिटी फिलहाल अभी नहीं दे रहा। इन फ्यूचर हो सकता है कि ये फैसिलिटी zerodha भी देने लगे। तो अब MTF और E-Margin से रिलेटेड कुछ हिडन डिटेल्स हैं जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं। स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं, जैसा कि पहला कॉलम यहाँ पर मार्जिन का बना हुआ है angel broking का। angel broking जो यहाँ पर मार्जिन देती है अपने कस्टमर्स को फोर टाइम्स तक का लीवरेज देती है।
मिलती है हमें डिलीवरी पर्पस से ट्रेड करने के लिए मिलती है, जिसका यूज़ हम लोग स्विंग ट्रेड, मोमेंटम ट्रेड या शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए कर सकते हैं। टाइम ड्यूरेशन जो देती है angel broking, यहाँ सात दिनों तक आप डिलीवरी अपनी पोजीशन को होल्ड कर पाएंगे। मान लीजिए आपके पास वन लाख रुपीस कैश पड़े हुए हैं तो उसके बिहाफ में आपको चार लाख रुपए तक का स्टॉक आप परचेस करके रख सकते हैं डिलीवरी में सात दिनों तक के लिए। लेकिन यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट देखा जाए तो पर डे का जो इंटरेस्ट रेट लगेगा पर लाख के ऊपर लगभग उनचास रुपए का इंटरेस्ट रेट आएगा, जो कि zero point zero four nine percent per day है। ब्रोकरेज की बात करें तो ब्रोकरेज यहाँ पर पर ऑर्डर के हिसाब से लगेगा बीस रुपए पर ऑर्डर। हमारी दूसरी कंपनी zerodha की बात कर ले तो यहाँ पर zerodha ये सर्विस देती ही नहीं है, तो हर मामले में यहाँ पर जीरो हमने यहाँ मेंशन कर दिया है। तीसरी हमारी कंपनी है SBI cap securities, तो यहाँ पर जो मार्जिन देती है एसबीआई वो देती है फोर टाइम्स तक। ये जो मार्जिन है ये सिर्फ कैश ट्रेडिंग के लिए होती है, डिलीवरी पर्पस से, फ्यूचर एंड ऑप्शन से इसका कोई लेना देना नहीं है। टाइम ड्यूरेशन जो देती है SBI cap securities तीस दिनों तक आप अपने पोजीशन को होल्ड करके रख सकते हैं। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट है, इंटरेस्ट रेट यहाँ पर किसी भी प्रकार का नहीं लिया जाता कस्टमर से। ब्रोकरेज की बात करें तो यहाँ पर टर्नओवर के हिसाब से 0.50% ब्रोकरेज चार्ज किया जाता है कस्टमर से, जो कि बाई साइड भी और सेल साइड भी आपसे दोनों लेग के ऊपर लिया जाता है। बट यहाँ पर 30 दिनों तक के लिए आपको इंटरेस्ट रेट जो है बिल्कुल ही फ्री मिल जाता है। 30 दिनों तक आप कोई पोजीशन बना के रखते हैं तो 30वें दिन या तो उतना पेमेंट आप पे कर दीजिए जितना डेबिट है आपका, अदरवाइज आप अपने स्टॉक सेल करके नेक्स्ट डे आप फिर से नया पोजीशन ले सकते हैं 30 दिनों तक के लिए। बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट कंपनी की motilal oswal। तो यहाँ पर भी आपको जो मार्जिन है वो फोर टाइम्स तक मिल जाता है। जो टाइम ड्यूरेशन है 90 दिनों तक आप यहाँ पर होल्ड कर पाएंगे। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो यहाँ पर डे 0.053% इंटरेस्ट लगाया जाता है, जो कि लगभग एक लाख के पीछे तिरपन रुपए के अराउंड बैठता है। ब्रोकरेज की बात कर ले तो ब्रोकरेज यहाँ पर सेम है 0.50%, ये भी टर्नओवर पे ही लगेगा SBI cap securities की तरह। अब बात कर लेते हैं हमारी आखिरी कंपनी upstox की। तो यहाँ पर जो मार्जिन है वो कम दी जाती है, लगभग टू टाइम की मार्जिन आपको यहाँ पर मिलेगी। टाइम ड्यूरेशन जो है 90 दिन तक आप अपनी पोजीशन को कैरी कर सकते हैं। इंटरेस्ट रेट यहाँ पर 0.04% पर डे के हिसाब से लगभग एक लाख के पीछे चालीस रुपए का इंटरेस्ट रेट पर डे लग, लगेगा आपको। और ब्रोकरेज जो है यहाँ पर बीस रुपए पर ऑर्डर के हिसाब से चार्ज किए जाएंगे। तो अगर आप एक कैश ट्रेडर हैं, कैश में ही ट्रांजैक्शन करते हैं, पोजीशन को कैरी करके ट्रांजैक्शन करते हैं, तो मेरे हिसाब से जो आपके लिए जो दो बेस्ट कंपनीज रहेगी यहाँ पर angel broking और SBI cap securities.
दोनों ही कंपनियों में अकाउंट आप कैसे खोल सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, साथ ही आपको आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ दोनों ही कंपनियों में जो सपोर्ट सिस्टम आपको मिलता है रिलेशनशिप मैनेजर का, वो काफ़ी ही अच्छा होता है आप लोगों के लिए भी। बट MTF फैसिलिटी लेने से पहले मैं आप लोगों को ये बात बता दूं कि ज़्यादा लीवरेज में काम करना थोड़ा रिस्की हो सकता है। बट अगर मार्केट काफ़ी नीचे है तो उस समय अगर आपको लगता है कि आने वाले कुछ दिनों में मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है तो आप MTF फैसिलिटी का यूज़ करके अच्छा खासा पैसा भी बना सकते हैं। तो किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की राय ज़रूर ले लें। एक छोटा सा स्नैपशॉट भी मैंने सभी कंपनियों के यहाँ पर डाला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। रिलायंस के एक शेयर परचेस करने के लिए MTF में या ई मार्जिन फैसिलिटी में कितना ही आपको एक शेयर के पीछे कितना मार्जिन देना होगा। सभी कंपनियों में मार्जिन लगभग आसपास ही है, 10-20 रुपए ऊपर नीचे हो सकता है रेट वेरी करने के हिसाब से। तो आप लोग इन सारी चीज़ों को देखकर ये डिसाइड कर सकते हैं कि ऐसी कौन सी कंपनी है इंडिया में जो कि अच्छा खासा MTF फैसिलिटी आप लोगों को प्रोवाइड करती है, वो भी कम से कम चार्ज में। ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मोटो था कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकूं MTF फैसिलिटी के बारे में और उन ब्रोकर्स के बारे में जो लोग जो ब्रोकर ये सर्विस आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। तो कहीं आप लोग कहीं ज़्यादा इंटरेस्ट रेट या ज़्यादा ब्रोकरेज तो नहीं दे रहे अपने ब्रोकर को, या आप लोगों को MTF फैसिलिटीज़ मिल भी रही है या नहीं रही है। तो वीडियो में ये सारी चीज़ों को मैंने कवर किया। आई होप कि आप लोगों को सभी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, thank you so much for watching.